हेलो किड्स, आज हम क्लास थर्ड की moralvalues की बुक togetherwith में से Unit-5 poor Arun पढ़ने जा रहे हैं। इस चैप्टर का हम हिंदी में line to line explanation समझेंगे। आई होप आप लोगों ने अपनी बुक्स अपने साथ रेडी रखी होंगी। इस बुक की ज़रूरत क्यों पड़ेगी? क्योंकि आपको line to line explanation समझना है। तो चलिए आप लोग सब लोग अपनी अपनी moralvalues की बुक खोल लीजिए और हम लोग चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। 3 days ago, the class had gone to the Diwali Mela. 3 दिन पहले क्लास जो है वो दिवाली मेला घूमने गई हुई थी। मेला को इंग्लिश में फेयर कहते हैं। Arun had enjoyed the fair very much. Arun ने मेले को बहुत एंजॉय किया था। The next day the class was to go on a picnic to a lake. अगले ही दिन क्लास को पिकनिक पर जाना था लेक के पास घूमने के लिए। Arun was very happy before he went to sleep. Arun बहुत खुश था सोने जाने से पहले। He would have a nice enjoyable picnic, he thought. उसने सोचा कि वो बहुत अच्छी, बढ़िया, एंजॉयबल, एंजॉयबल माने एंजॉय करने लायक पिकनिक को मनाएगा। वो बढ़िया मस्त जाएगा पिकनिक घूमने और वहाँ पर जाकर खूब मस्ती करेगा। He would eat a lot of nice things, play ball with his friends and sing and dance with them. उसने सोच रखा था कि वो बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें खाएगा, बॉल के साथ खेलेगा, बॉल खेलेगा अपने दोस्तों के साथ, गाएगा और अपने दोस्तों के साथ डांस भी करेगा। He told mother, please wake me up at 6. उसने अपनी मदर से बोला, मम्मी प्लीज़ मुझे सुबह 6 बजे उठा देना। I have to be ready by 7. मुझे 7 बजे तक पूरी तरीके से तैयार हो रहना है पिकनिक में जाने के लिए। He then bid goodbye to his parents, brother and sister and went to sleep. उसके बाद वो अपनी मम्मी से बोलकर ये चला गया कि मम्मी मैं सोने जा रहा हूँ, बाय, गुड नाइट। अपने पेरेंट्स को गुड नाइट बोला, अपने भाई को, अपनी बहन को, सबको गुड नाइट बोलकर सोने चला गया। Mother called him at 6. अब जो अरुण है उसकी मदर ने, उसकी मम्मी ने उसको सुबह 6 बजे उठाया। Dear Arun, please get up and get ready. Dear Arun please उठ जाओ, उठ जाओ, तुम्हें रेडी होना है, है ना। You have to leave home at 7. तुम्हें 7 बजे तक पिकनिक के लिए जाना है, प्लीज़ उठ जाओ और रेडी हो जाओ। But Arun was not in his usual self. पर अरुण जो था अपनी बिल्कुल सही हालत में नहीं था। जैसे वो डेली उठता था सुबह, वो वैसा बिल्कुल भी नहीं था। आज क्या हो गया था उसे? He was in groaning and writhing in pain. He was in groaning and writhing in pain. इसका मतलब क्या हुआ? वो बहुत ज़ोर से चिल्ला रहा था और दर्द से छटपटा रहा था।
He could only say mummy my tummy, mummy my tummy. वो सिर्फ इतना ही बोल पा रहा था कि मम्मी मेरा पेट। टमी का मतलब पेट, मम्मी मेरा पेट। क्या हुआ था उसके पेट में? आगे आइए आगे जानते हैं। He had some fever and loose motions too. उसको थोड़ा सा बुखार और उसका पेट भी ख़राब हो गया था। लूज मोशन में यानी पेट ख़राब हो जाना। Mother took him to the doctor. अब अरुण की मम्मी उसको डॉक्टर के पास लेके गई। Doctor asked him if he ate anything outside. Doctor ने अरुण से पूछा क्या आपने कुछ भी बाहर से खाया था? बाहर का कुछ भी, अगर आप बाहर गए हो या आपने बाहर का कुछ खाया हो, क्या आपने खाया था ऐसा कुछ? Yes said Arun, I ate potato chaat and gulab jamun the other day in the fair. Arun ने बताया हाँ डॉक्टर मैंने बाहर खाया था। मैंने पोटैटो चाट का मतलब क्या हो गया, मैंने आलू वाली चाट खाई थी। जो आप लोग अपने पेरेंट्स के साथ जब बाहर जाते हो तो कैसे आलू चाट खाने जाते हो, गोलगप्पे खाते हो, तो वैसे ही अरुण ने भी पोटैटो चाट खाई थी और अरुण ने गुलाब जामुन भी खाए थे फेयर में जब वो अपने दोस्तों के साथ गया था। I had crushed ice cream too with lots of syrup on it. उसने बताया कि मैंने क्रश्ड आइस भी खाई थी। अब ये क्रश्ड आइस क्या होती है? क्रश्ड आइस जो आप मेले में जाते हो और देखते हो बर्फ़ का गोला होता है, उसमें कितने सारे अलग-अलग फ्लेवर्स डालता है, वो लिक्विड के सिरप डालता है ना, red colour, green colour, yellow colour, खट्टा वाला फ्लेवर है ना, ये सब फ्लेवर्स होते हैं। तो अरुण ने मेले में ये बर्फ़ का गोला भी खाया था। Doctor turn to his mother and said, Mrs Devi, your son is suffering from food poisoning. अब डॉक्टर जो हैं और उनकी मदर की तरफ देखते हैं और उनको बताते हैं, मिसेस देवी आपके बेटे को फूड पॉइजनिंग हुई है। अब ये फूड पॉइजनिंग क्या होती है बच्चों? फूड पॉइजनिंग जब हम बाहर का कोई भी ख़राब खाना, गंदा खाना खा लेते हैं तो उससे फूड पॉइजनिंग हो जाती है। फूड पॉइजनिंग होने की वजह से हमारी तबीयत ख़राब हो जाती है। इसीलिए सब लोग कहते हैं ना कि बाहर का खाना नहीं खाना चाहिए, बाहर का तला फला खाना नहीं खाना चाहिए, इसीलिए नहीं खाना चाहिए क्योंकि हम लोग की तबीयत कभी भी ख़राब हो सकती है। Food poisoning is caused by stale food that has gone bad. Food poisoning ख़राब खाने की वजह से होती है जो बिल्कुल ख़राब हो चुका होता है। स्टेल का मतलब ख़राब है ना, जो खाना ख़राब हो चुका होता है उसको खाने से हम लोगों को फूड पॉइजनिंग हो जाती है। Even dirty food can cause stomach pain. और इनफैक्ट जो ख़राब खाना होता है उसकी वजह से भी स्टमक में दर्द हो सकता है हम लोगों को। Ask your son not to eat anything that is uncovered. अब डॉक्टर ने बोला अरुण की मम्मी से कि अपने बेटे को समझाइए कि वो कोई भी खाना बाहर का बना हुआ जो कि कवर्ड नहीं होता उसको ना खाए। अब कौन-कौन सा खाना कवर्ड नहीं होता, आप देखते होगे ना कि कैसे, अम, समोसे, जलेबी, टिक्की, पापड़ी है ना, कितनी सारी चीज़ें खुले में बिक रही होती हैं, वो सारी चीज़ें खाने से हम लोगों की तबीयत ख़राब हो सकती है।
Mother said, are ice lollipops not safe? Doctor replied, he should not take the crushed lollipops too. अब मम्मी ने डॉक्टर से पूछा क्या आइस लॉलीपॉप्स, आइस लॉलीपॉप का मतलब वही बर्फ़ का गोला, क्या बर्फ़ का गोला भी सेफ नहीं है खाने के लिए, क्या उससे भी बीमारी हो सकती है? तो डॉक्टर ने रिप्लाई किया हाँ, बर्फ़ के गोले से भी बीमारी हो सकती है। कैसे? Many vendors use contaminated water for making ice. बहुत सारे जो वेंडर होते हैं, वेंडर कौन होते हैं? दुकान वाले, दुकानदार, है ना। बहुत सारे जो दुकानदार होते हैं वो अपने बर्फ़ को ख़राब पानी से जमाते हैं, गंदे नाली के पानी से, सड़े हुए पानी से जमाते हैं जिसमें कीड़े मकोड़े बैठे होते हैं, मच्छर भिनभिना रहे होते हैं। ऐसे पानी से अगर बर्फ़ जमाई जाएगी तो उसमें तो कीटाणु रह जाएंगे और वो कीटाणु जब आप खाओगे उनको तो आपके पेट के अंदर चले जाएंगे। आपको तो नहीं पता कि बर्फ़ कहाँ से आ रही है, कहाँ से नहीं आ रही है ना। इसलिए बाहर का जो बर्फ़ का गोला होता है वो भी हम लोगों के लिए हानिकारक होता है। He gave Arun medicines. Arun came home with mother. अब डॉक्टर ने अरुण को मेडिसिन्स दी और अरुण जो है अपनी मदर के साथ वापस घर आ गया। He not only missed the picnic, he missed classes for a whole week. Arun ने बाहर का खाना खाने की वजह से ना ही सिर्फ पिकनिक मिस करी, पर उसने अगले पूरे एक हफ्ते तक वो बेचारा स्कूल ही नहीं जा पाया। सिर्फ किस वजह से? क्योंकि उसने बाहर का सड़ा गला खाना खाया था। तो इस स्टोरी से हमें क्या सीखने को मिलता है कि हमें कोई भी खाना बाहर का खुला हुआ, जो गंदा है, गंदगी में है, जिसमें धूल मिट्टी बैठ रही है, मक्खी मच्छर बैठ रहे हैं, खुले में बन रहा है, खुले में बिक रहा है, वो कभी भी हमें नहीं खाना चाहिए। और moral ऑफ द स्टोरी क्या हो गई? Never eat food exposed to dirt and dust. तो आप बताइए बच्चों, आपको ये चैप्टर कैसा लगा? अगर आपको मेरा ये चैप्टर बहुत अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक करो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को अपने सभी क्लासमेट्स के साथ जल्दी जल्दी फॉरवर्ड कर दो, ठीक है? और इसी तरह से आपके और भी अदर चैप्टर्स की वीडियोस आती रहेंगी। Thank you, bye bye.